हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बहुत ही क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं और आज मैं आपको यहां पे बताने जा रहा हूं कि आप कैसे पता करो कि BUYERS कमज़ोर हो रहा है, यानी BUYERS का जो STRENGTH है वो कैसे कम हो रहा, उसका आइडिया हम कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप ये चीज़ फाइंड कर लेंगे मार्केट में तो आपको उस टाइम पे क्या करना, उस टाइम पे आपको बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना है। और जो भी लोग गलती से वहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करते हैं वो यहाँ पे ट्रैप में फंस जाते हैं और उनको अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो ये चीज़ आइडेंटिफाई करने के बाद आप बहुत बड़े लॉस से बच सकते हैं, आप ट्रैप होने से बच सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम BUYERS के STRENGTH को कैसे पता कर सकते हैं, BUYERS कमज़ोर हो रहा वो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए हैं और ये जो चार्ट है आपका देख सकते हैं श्री सीमेंट का चार्ट है, डेली का चार्ट है। अगर हमें ये सब कुछ आइडेंटिफाई करना है तो हम डेली चार्ट पे आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आप चाहो तो मल्टीपल टाइम फ्रेम वाला चार्ट भी ले सकते हैं। जो भी चार्ट में आप ट्रेडिंग करना पसंद करते हो उस चार्ट में आप देख सकते हो। डेली चार्ट में ये ज़्यादा क्लियरिटी के साथ पिक्चर दे रहा है, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट का एग्जाम्पल ले सकते हैं। बाकी आपको जो भी चार्ट पसंद आता है जिसमें भी आप ट्रेड करते हो, पंद्रह minute, fifteen minute, thirty minute, one hour, daily, जो भी चार्ट आपको सही लगता है उसमें आप ये सारा कुछ अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि BUYERS के कमजोरी का पता लगाने का बहुत सारा तरीका है, लेकिन जो सबसे इजी है और जो सबसे पॉपुलर है जिसके जरिए आप आसानी से BUYERS के कमजोरी का पता कर सकते हैं, उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले तरीके के ऊपर यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। तो पहला तरीका है कि कैसे आप BUYERS के STRENGTH को फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये सारा काम कहाँ पे होना चाहिए, रेसिस्टेंस लेवल के पास ये सारा काम होना चाहिए। अब जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस लेवल के पास जाता है क्या होने लगता है, कैंडल का साइज अगर आपका स्मॉल हो रहा है, कैंडल का साइज अगर आपका छोटा हो रहा है, तो ये हमें क्या दिखाता है, ये हमें दिखाता है कि जो BUYERS हैं वो यहाँ पे वीक हो रहे हैं, वो यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं। और जब BUYERS कमजोर हो रहे हैं तो क्या करना, हमें गलती से भी बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना। अगर आप बाई करोगे तो आपको ट्रैप में फंसने से कोई नहीं बचा सकता, और ट्रैप में फंसने का मतलब है कि आपको यहाँ पे लॉस उठाना पड़ेगा। तो सबसे पहला क्राइटेरिया क्या है, सबसे पहला तरीका क्या है, रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई कीजिए और रेजिस्टेंस लेवल के पास अगर कैंडल का साइज धीरे धीरे छोटा हो रहा है, अगर प्राइस नीचे से ऊपर जा रहा है और धीरे धीरे ग्रीन कैंडल का साइज छोटा हो रहा है, तो समझ जाइए कि BUYERS यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं। जैसे एग्जांपल हमारे सामने है, देखिए यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर गया है, फिर यहाँ से नीचे आना लग गया, मतलब यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन हो गया और इसी को हमने ज्वाइन करते हुए अपने लिए रेजिस्टेंस लाइन बना दिया। मतलब ये जो लाइन हमारा क्या बन गया, रेजिस्टेंस लाइन बन गया। यानी सबसे पहले यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस लाइन को आइडेंटिफाई करना होगा, वो हमने आइडेंटिफाई कर लिया। अब देखिए वापस से प्राइस यहाँ पे आपका नीचे से जाना ऊपर शुरू कर दिया और धीरे धीरे कैंडल का साइज इंक्रीज हो गया। अब इस कैंडल के बाद क्या हुआ, कैंडल का साइज आपका घटना शुरू हो गया और यहाँ पे आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया है। और ये सारा काम कहाँ पे हो रहा है, ये सारा काम हो रहा है आपका रेजिस्टेंस लेवल के करीब। और ये हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, ये हमें इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे जो BUYERS हैं वो कमजोर हो गए, यानी BUYERS के वीकनेस का इंडिकेशंस ये हमें दे रहा है। तो ये सारा कुछ देखने के बाद हमें क्या करना, हमें यहाँ पे गलती से भी बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना। बाई करोगे तो आप यहाँ पे ट्रैप में आसानी से फंस सकते हो और फिर अल्टीमेटली जैसा कि मैंने आपको बताया था लॉस उठाना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे ऊपर गया, रेजिस्टेंस लाइन को टच भी किया लेकिन ब्रेक नहीं किया। तो रेजिस्टेंस लाइन को आप एज ए वॉल की तरह समझ सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। आप गए किसी वॉल को तोड़ने और आप में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, आपके पास इतना एनर्जी नहीं है कि आप खराब भी हो सकते हैं, तो क्या आप वॉल को तोड़ पाएंगे? नहीं तोड़ पाएंगे। सिमिलर एग्जांपल आप यहाँ पे भी ले सकते हैं। रेजिस्टेंस लेवल आपका एक वॉल है, BUYERS गया उसको तोड़ने के लिए, लेकिन इसके करीब पहुंचते पहुंचते उसका क्या हो गया, सारा STRENGTH खत्म हो गया, वो बहुत कमजोर हो गए। तो क्या रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर पाएंगे? नहीं ब्रेक कर पाएंगे। तो यहाँ से हमें रिवर्सल डेफिनेटली देखने को मिलेगा, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाते हैं। उसके बाद देखिए जैसे रिवर्सल देखने को मिला तो यहाँ पे आप चाहो तो सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते हो। ये जो पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। फिर आप मल्टीपल तरीके से इस टारगेट प्राइस के लिए या फिर इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हो। प्रॉफिट बनाने का मल्टीपल तरीका है, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं कि BUYERS कब कमजोर हो रहा है वो हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वो पहला तरीका मैंने आपको बताया, उस तरीके से आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस में बहुत सारे कुछ आते हैं और ये सारा कुछ आप टेक्निकल एनालिसिस के जरिए कर सकते हैं। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो आपको टेक्निकल एनालिसिस की समझ आना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप ट्रेडिंग से प्रॉफिट नहीं बना सकते। तो टेक्निकल एनालिसिस का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक हमने एक कोर्स डिजाइन किया है जहां पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और वो कोर्स सीखने के बाद आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। तो उस कोर्स को इनरोल करने के लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, और प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप देख सकते हैं वहाँ पे आपको और भी बहुत सारे कोर्स देखने को मिलेगा। जो भी कोर्स आपको पसंद आता है आप उस कोर्स के लिए इनरोल कर सकते हैं। लेकिन आप हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को जरूर डाउनलोड कर लीजिए और कोर्स को एक बार जरूर आप ओवरव्यू कीजिए और फिर आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ कंफ्यूजन होगा तो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम दूसरे तरीके पे आते हैं कि कैसे हम BUYERS के कमजोरी का आइडेंटिफाई कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं।
तो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे भी हमें क्या फाइंड करना है, यहाँ पे भी हमें एक रेसिस्टेंस लेवल फाइंड करना है। और हमें क्या देखना है, दूसरा पॉइंट कि रेजिस्टेंस लेवल के करीब आते ही सेम टॉप का फॉर्मेशन हो रहा। सेम टॉप का कौन फॉर्मेशन करेगा, टू कैंडल्स या फिर दो से ज़्यादा कैंडल। मिनिमम दो कैंडल होना चाहिए या फिर दो से ज़्यादा जितने भी कैंडल हो, दो तीन चार पाँच दस चलेगा। रेजिस्टेंस के करीब दो या दो से ज़्यादा कैंडल अगर आपका सेम टॉप का फॉर्मेशन कर रहा है, ये भी क्या इंडिकेशन दे रहा है, ये भी इंडिकेशन दे रहा है कि रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर किसका इलाका है, सेलर्स का इलाका है। और यहाँ पे जाते जाते BUYERS जो है वो कमजोर हो गए हैं, कमजोर सेलर्स नहीं हुए, यहाँ पे जो BUYERS है वो यहाँ पे हमें कमजोर दिखे हैं। और जैसे BUYERS कमजोर होगा, क्या रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होगा? नहीं ब्रेक होगा। तो ऐसे कंडीशंस में भी आपको बाय साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना है। तो जैसे देखिए यहाँ पे प्राइस ऊपर गया, आपका क्या किया, रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया। ये जो लेवल है वो हमारे लिए क्या बन जाएगा, रेजिस्टेंस लेवल बन जाएगा। अब प्राइस फिर आपका नीचे से ऊपर जाना स्टार्ट किया है और जैसे रेजिस्टेंस लेवल के करीब पहुंचा है, क्या बना दिया, दो कैंडल ने सेम टॉप का फॉर्मेशन किया। देख सकते हैं ये जो टॉप बना, दो कैंडल ने लगभग सेम टॉप का फॉर्मेशन किया, सेम लेवल के करीब अपना टॉप बनाया। तो जैसे हमें आइडिया मिल गया कि दो कैंडल ने सेम टॉप का फॉर्मेशन किया, अब यहाँ पे ये रेड कैंडल है, अगर ये ग्रीन कैंडल भी रहता तो हमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, कैंडल का कलर यहाँ पे मैटर नहीं करता है। यहाँ पे दो ग्रीन कैंडल हो या फिर दोनों रेड कैंडल हो, सेम टॉप बना रहा। That means तो हमें क्या आइडिया मिल गया, हमें ये आइडिया क्लियर कट मिल रहा है कि यहाँ पे जो BUYERS हैं वो क्या हो चुके हैं, वो कमजोर हो चुके हैं, BUYERS एकदम एग्जॉस्टेड हैं। इसके ऊपर सेलर्स का इलाका, इसके ऊपर BUYERS का STRENGTH देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या करना, हमें बाय पोजीशंस को अवॉइड करना, यानी बाय नहीं करना। जो गलती हम कर सकते थे वो गलती हमें कर, नहीं करना है। तो गलती नहीं करेंगे तो क्या होगा, हम लॉसेस को काफ़ी हद तक अवॉइड कर रहे हैं। लॉसेस को अवॉइड करने का मतलब है कि यहाँ पे हम अपना एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर रहे हैं। और उसके बाद अगर आपको सारा कुछ सही लगता है तो आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। जैसे दोनों कैंडल में से जो भी लो फॉर्म किया उसका लो ब्रेक होते ही यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। ये जो पॉइंट है आपका एसएल के रूप में काम करेगा। फिर प्रीवियस स्विंग लो के बेसिस पे आप अपना टारगेट प्राइस सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रेड लेके भी प्रॉफिट बना सकते हैं और BUYERS के STRENGTH को भी आइडिया में लेके आप काफ़ी कॉन्फिडेंस साथ इस ट्रेड के लिए जा सकते हैं। तो पहला तरीका क्या था, पहला तरीका था आपका कैंडल का साइज। दूसरा तरीका था दो कैंडल या फिर दो से ज़्यादा कैंडल क्या फॉर्म करे, सेम टॉप फॉर्म करे, तो ये क्या इंडिकेट करता, BUYERS के वीकनेस के, BUYERS के कमजोरी को इंडिकेट करता। अब तीसरा एग्जांपल यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ, उसके जरिए भी आप BUYERS के कमजोरी का पता लगा सकते हैं। ये आपका महिंद्रा एंड महिंद्रा का डेली चार्ट। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हो रहा, यहाँ पे आपका प्राइस नीचे से ऊपर जा रहा और यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया है।
और यहाँ पे आप एक चीज देख रहे होंगे, ये जो कैंडल है इसमें हमें long tail at the top देखने को मिल रहा है। तो तीसरा पॉइंट हमारा यही है कि सबसे पहला क्या फाइंड करना हमें, रेसिस्टेंस लेवल फाइंड करना है। और रेजिस्टेंस लेवल करीब क्या होना चाहिए, लॉन्ग टेल बनना चाहिए, कहाँ पे, टॉप पे कैंडल्स में। तो ये क्या इंडिकेट करेगा, ये इंडिकेट करेगा BUYERS के कमजोरी का, BUYERS यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं। जैसे यहाँ पे ऊपर गया, यहाँ पे भी आपका long tail at the top बना है। अगर ये रेजिस्टेंस लेवल के पास नहीं भी बन रहा है, अगर पहली बार ही रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन कर रहा है, तो यहाँ पे भी आप एक काम जरूर कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ नहीं जाना मत जाओ, लेकिन बाई साइड की तरफ नहीं जाना है। ये चीज़ आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। उसके बाद रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन यहाँ पे हमें क्लियर कट देखने को मिल गया। अब इसके बाद वापस से प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल करीब गया, फिर से यही काम हुआ है, long tail at the top बना है। अब यहाँ पे भी कैंडल कलर ग्रीन हो या रेड हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। Long tail at the top का मतलब है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो सेलर्स काफ़ी एक्टिव दिख रहे हैं और सेलर्स धीरे धीरे यहाँ पे क्या हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं। और मार्केट में दो ही लोग रहते हैं, सेलर्स अगर स्ट्रांग हो रहे हैं इसका मतलब क्या है कि जो BUYERS हैं वो यहाँ पे क्या हो रहे हैं, कमजोर हो रहे हैं। और हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि क्या हो रहा है, BUYERS कमजोर हो रहे हैं। जब BUYERS कमजोर हो रहे हैं तो क्या करेंगे, हम बाई करेंगे नहीं करेंगे। अगर आपको नुकसान करना जानबूझ के तो फिर आप कमजोर के साथ जा सकते हैं। मजबूत कौन है, सेलर्स मजबूत है, सेलर्स स्ट्रांग हो रहे हैं, तो क्या करेंगे, इस कैंडल के लो को ब्रेक होने का वेट करेंगे। जैसे लो ब्रेक करेगा हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे अगर आप अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करते हैं तो स्टॉप लॉस भी काफ़ी छोटा सा होगा और टारगेट प्राइस देख सकते हैं हर एक कंडीशंस में काफ़ी बिग बिग टारगेट प्राइस मिल रहा है, यानी जो आपका रिस्क रिवॉर्ड है वो भी काफ़ी हद तक आपके फेवर में ही ट्रेड करता हुआ दिखेगा। तो ये तीन तरीका है जिसके जरिए हम BUYERS के कमजोरी का पता लगा सकते हैं। क्या तरीका है, वापस एक बार और रिकॉल में कर देता हूं। सबसे पहला तरीका जो अभी मैंने आपको बताया था, लॉन्ग टेल बनना चाहिए टॉप में। उसके बाद दूसरा क्या है, सेम टॉप का फॉर्मेशन करना चाहिए, दो या दो से ज्यादा कैंडल। तीसरा कैंडल क्या है, तीसरा क्राइटेरिया क्या है, कैंडल का साइज। अगर आप इन तीनों पॉइंट को ध्यान में रखते हैं हमेशा जब भी आप बाई करने जा रहे हैं, तो इन तीनों में से कोई एक कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करना चाहिए तब हम बाई कर सकते हैं। अगर कोई एक कंडीशन भी सेटिस्फाई होता हुआ दिख रहा है, कोई एक क्राइटेरिया भी फुलफिल होता हुआ दिख रहा है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बाइंग अवॉइड करेंगे। फिर हम देखेंगे कि सेलिंग अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, तो हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप लॉसेज को अवॉइड करके एक्यूरेसी लेवल बढ़ा सकते हैं और आप यहाँ पे आसानी से सेल साइड की तरफ जाके ट्रेड भी इनिशिएट कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इस तरह के क्रूशियल वीडियोस हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।